अलेही यूपी की योगी सरकार प्रदेश की स्वास्ते सेवा को लेकर अलाख दावे करें लिकन दावों की हकीकत खोलने के लिए राय बरेली का सामुदाइक स्वास्ते केंद्र ही काफी है दरसल सामुदाई के स्वास्ते केंद्र और सरकारी आवासों में रहने वाले घरों का बिल जवा नहीं होने पर बिजली कनेक्शन काट दिया गया बताय जा रहा है कि बीते एक सप्ता से ना तो स्वास्ते केंद्र पर बिजली आई और ना ही सरकारी आवासों में रहने वाले करमचारियों के घरों में बिजली पहुंची आलम ये है कि सामुदाई के स्वास्ते केंद्र में आने वाले मरीजों को भी गर्मी में अपना इलाज करना पड़ रहा है जबकि सरकारी आवास में रहने वाले लोगों को बिना बिजली के परिशानी उठानी पड़ रही जन्रेटर चलाया नहीं गया? अभी जन्रेटर चलता तो आपके सामने पंखा चलता तो गर्मी में आप लोग परिसान हैं अच्छा तो कल से भरती हैं ने अभी गंटा और हुआ है एक डेड़ गंटा हुआ तो क्या आपकी इस बीच में लाइट गई है तो क्या जन्रेटर एक बार भी चलाया नहीं नहीं तो कैसे मोबाइल चार्ज करते हैं कैसे गर्मी में मोबाइल और गर्मी से बचने के लिए बाहर कर्मचारी है यहां के पाइलेट है लेकिन बिजली के कोई सविधा नहीं है प्रबलम है लाइन काड़ दी गई तो आप लोग गर्मी में रहती हैं कब से आठ दिन से कोई सुनने वाला नहीं है और ना वहां है अच्छा उनसे कहा लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई तो इसी तरह गर्मी में मोबाइल बगएरा और रात में कैसे सोती हैं वहीं ambulance करमचारियों का कहना है कि डॉक्टरों के आवाज पर तो बिजली आ रही है लेकिन करमचारियों के घरों का कनेक्शन काट दिया गया कि आप लोग के बल गर्मी में परिसान है इसर पूरा स्टाफ किसी से कहा नहीं कोई शिकायत नहीं कि अपने बड़े अधिकारी को बताया लेकिन कोई कारवाई भी नहीं और रखभग एक सब्दाव गया है यहां पर लाइट कड़ गयी है और जो भी सिस्टम हो यह बिल पेड़ है या नहीं पेड़ है जिसके काई स्वलाइट कड़ गई है और लोग बड़ी समस्था होती है जैसे कि जिस मॉबाइल से मिलता है लखना वस्टाफर के आता है पर बिजली नहीं आने से लोगों को काफी मुश्किले उठानी पड़ रही है। पर बिजली नहीं आने से लोगों को काफी मुश्किले उड़ रही है।